भाई यो बैनों हमारा देश मजबूत होना चाहिए हमारा देश मजबूत होना चाहिए देश मजबूत होना चाहिए मजबूत देश के लिए सरकार मजबूत होनी चाहिए सरकार मजबूत बना के लिए प्रदान मंत्री मजबूत होना चाहिए चौकेदार मजबूत होना चाहिए आप मुझे बताईए आज कल जो 20 सिट लड़ रहे हैं वो भी प्रदान मंत्री बनने के लिए लाइन में खड़े है करनाटका में तो 8 सिट लड़ने वाले भी प्रदान मंत्री के लाइन में खड़े है चाली सिट लड़ने वाले भी प्रदान मंत्री के लाइन में खड़े है यह जितने चहरे आपको दिखते है जो कहते है कि वे प्रदान मंत्री बनना चाहते है आप इमानदारी से बताईए जो सच है वो बोलना है यह पत्रकारों को खुच करने के लिए नहीं बोलना है जो सच होगा वो बोलना है बोलेंगे बोलेंगे यह जितने चहरे हैं बाजार में चुनाव के मदान में यह प्रदान मंत्री की लाइन में जितने चहरे हैं मुझे बताईए इमानदारी से आतंग बात को कौन खतम कर सकता है कौन खतम कर सकता है मोदी अकेला नहीं कर सकता है ये काम कर सकता है आपका एक भूट आपका एक भूट ये आतंग बात को खतम कर सकता है चोकिदार को भर्कपूर समर्षन किजिए आपका भूट मोदी को जाएगा मोडी आतंग बात से लड़ेगा